Hello everyone and welcome back to my channel Arti Kumari microbiology lecturer. So आज इस lecture वीडियो में हम lipoma के बारे में पढ़ेंगे। lipoma के बारे में पढ़ने से पहले मैं एक स्टोरी बताना चाहती हूँ कि मैंने ये lipoma पे वीडियो क्यों रिकॉर्ड करी है। बेसिकली ना आजकल लोगों के बीच में ना एक मिथ है। वो मिथ क्या है कि अगर कहीं भी स्वेलिंग हो जाती है या कुछ ट्यूमरस सा अपीयरेंस है तो लोग कंफ्यूज करने लगते हैं उस चीज़ को लेके ना, क्रिटिसाइज़ करने लगते हैं कि अरे कहीं उसको कैंसर तो नहीं है। तो मैं बताना चाहती हूँ आप सभी को कि lipoma और कैंसर में काफ़ी डिफरेंस है। सो हम शुरू करते हैं lipoma होता क्या है, क्योंकि अभी हमें ये ऐसा ज़माना आ गया है कि थोड़ा सा अपने आप को अपडेट करना पड़ेगा टेक्निकली एंड कुछ चीज़ों अपनी ना मेंटालिटी चेंज करनी पड़ेगी सो that कि हमारे लिए भी अच्छा हो, समाज के लिए भी अच्छा हो और लोगों की इमोशंस को हर्ट ना हो। तो हम शुरू करते हैं कि lipoma होता क्या है बेसिकली। सो देखिए, lipoma ना एक तरीके से हमारी स्किन और अंडरलाइंग जो मसल्स है उनके बीच में फ़ैट का डिपॉजिट है। सो बेसिकली ये काफ़ी स्लो ग्रोइंग फैटी लम्प्स होते हैं एंड ये कहीं भी हो सकते हैं, हमारे नेक पे, शोल्डर पे, हेड पे, थाइज में, कहीं भी हो सकते हैं, स्किन में ना कहीं भी होते हैं। एंड इवन ये कैप्सूल फॉर्म में होते हैं, इवन आप इनको टच करोगे ना तो ये मूव करते हैं, तो ये मूव भी करते हैं। सो इनको कंफ्यूज नहीं होना कि ये कैंसर, ये कैंसरस नहीं होते, नॉन मैलिग्नेंट होते हैं। ये कैंसर डिफरेंट थिंग है, तो ये कैंसरस नहीं होते, ये काफ़ी कॉमन है, मतलब लाइक बहुत रेयर है ये, थाउजेंड में वन पीपल, मतलब सोचिए कितना रेयर है, काफ़ी रेयर है। एंड इसमें इतना वरी करने वाली कोई चीज़ नहीं कि हाँ, और ये किसी भी एज में हो सकता है। मैं धीरे धीरे आगे आपको सब कुछ बताऊंगी इसके बारे में, लेकिन मैं बेसिक अगर आपको इसके बारे में ब्रीफ करूँ तो एक तरीके से ये फैट डिपॉजिट है जो कि हमारे स्किन एंड अंडरलाइंग मसल्स के बीच में होते हैं। ये नॉन मैलिग्नेंट होते हैं एंड ये हमारी बॉडी में कहीं भी हो सकते हैं। कैप्सूल टाइप अपीयरेंस होता है इनका, डो जैसा, अगर आप इनको टच करोगे तो ये मूव भी करेंगे। अगर हम इनको definition के थ्रू जाएं तो lipoma एक स्लो ग्रोइंग फैटी लम्प्स है जो कि मोस्ट ऑफन सिचुएटेड होते हैं हमारे स्किन एंड अंडरलाइंग मसल्स के बीच में। एंड lipoma को आप फील कर सकते हो, या डो जैसा इनका जो इनका टेंडर है ना वो ऐसा होता है कि ये यूजुअली मूव भी करते हैं एंड ये स्लाइटली फिंगर से जैसे आप टच करोगे तो मूव करेंगे। एंड ये मिडिल एज, किसी भी एज में, जैसे मैंने आपको बताया किसी भी एज में हो सकता है, बेसिकली फोर्टी टू सिक्सटी ईयर्स के एज में होते हैं ये, और जेनेटिक फैक्टर्स भी होते हैं, हम आगे पढ़ेंगे, पर ये किसी भी एज में हो सकते हैं। ओके, सो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये फैट डिपॉजिट होते हैं, तो आप देख सकते हैं इस डायग्राम में कि हमारी स्किन है, जो ये अपर लेयर है हमारी स्किन की एंड ये हमारी स्किन की अंडरलाइंग मसल्स की लेयर है। उसके बीच में येलो पार्ट जो आपको दिख रहा है वो फैट टिश्यूज़ है। सो फैट का डिपॉजिट है, आप देख सकते हैं ये जो फेवरस कैप्सूल के शेप में है। सो ये कैप्सूलर शेप में है ये और फैट का डिपॉजिट जिसको हम lipoma कहते हैं, और ये किसी को भी हो सकता है, जेनेटिक फैक्टर्स तो होते ही हैं बेसिक, वो आगे हम पढ़ेंगे आपको।
एंड अगर मैं आपको लाइव बताऊं, ये तो मैंने आपको डायग्रामेटिक दिखाया कैसा होता है, ये लाइव लाइपोमास एक्सट्रैक्शन है जो कि एक्सट्रैक्ट किए गए हैं ह्यूमन से। तो इस तरीके से जैसे आप देख सकते हैं फैट डिपॉजिट है, इस तरीके से फैट के डिपॉजिट्स होते हैं। साइज़ वेरी करता है, डिफरेंट डिफरेंट साइजेस के ये हो सकते हैं। ओके, सो नाउ अब इसके बाद हम पढ़ते हैं symptoms क्या है lipoma के। सो lipoma हमारी बॉडी में कहीं भी हो सकते हैं। टिपिकली ये सिचुएटेड होते हैं हमारे स्किन पे, है ना, जैसे हमारे just under the skin situated होते हैं। एंड कॉमनली नेक पे, शोल्डर पे, बैक पे, एब्डोमेन में, आर्म्स में एंड थाइज में होते हैं, जो कि मैंने आपको शुरू में ही बता दिया था। एंड जैसे मैंने बताया था कि सॉफ्ट डो जैसा अपीयरेंस होता है इनको जब आप टच करेंगे तो, तो ये ईजिली ना, जैसे स्लाइटली फिंगर से आप टच करेंगे तो ईजिली मूव भी करते हैं। एंड जनरली स्मॉल होते हैं। अगर साइज़ की बात करें कि लाइपोमास की साइज, वो साइज़ क्या है, तो टिपिकली ये लेस देन टू इंचेस होते हैं, दो इंचेस से छोटे होते हैं और फाइव सेंटीमीटर्स के डायमीटर के अप्रॉक्स साइज़ में होते हैं। लेकिन ये बढ़ भी सकते हैं, मैंने बताया ना इनके साइजेस वेरी भी करते हैं, तो ये बढ़ भी सकते हैं। एंड समटाइम्स कुछ लाइपोमास ऐसे होते हैं जो पेनफुल होते हैं। सो lipoma पेनफुल हो सकते हैं एंड वो ना उनको जब आप प्रेस करोगे ना तो उसमें आपको पेन भी हो सकता है, क्योंकि उनमें काफ़ी सारे नर्व्स भी हो सकते हैं, ब्लड वेसल्स नर्व्स कंटेन करते हैं ना, तो जिसकी वजह से अगर आप उनको टच करोगे तो पेन भी होंगे, वो ग्रो भी करते हैं, उनके साइजेस बढ़ते भी है धीरे धीरे। ओके, अ, लेकिन अगर आपको लग रहा है, जब आपको प्रॉब्लम हो रही है, मतलब हमें ये जानना चाहिए कि अगर हमें lipoma है, हमें पता है कि ठीक है वो नॉन मैलिग्नेंट है, पर हमें डॉक्टर को कब दिखाना चाहिए। तो lipoma रेयरली एक सीरियस मेडिकल कंडीशन है, रेयरली सीरियस मेडिकल कंडीशन है। लेकिन अगर आप नोटिस कर रहे हैं कि लम्प्स में स्वेलिंग हो रही है या आपकी बॉडी में कहीं भी स्वेलिंग हो रही है, तो आप डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए, बिकॉज आप अपने आप डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते हैं कि ये मैलिग्नेंट है या नॉन मैलिग्नेंट है। आपको डॉक्टर को तो पहले कंसल्ट करना ही चाहिए। अब causes क्या क्या है lipoma के, आप कैसे क्या पता चलेगा कि किस कारण से लाइपोमास होते हैं। तो जो causes है ना lipoma के, वो अभी तक अंडरस्टूड नहीं हुए, एग्जैक्ट क्या रीज़न है वो अभी तक अंडरस्टूड नहीं हुए हैं। लेकिन ये फैमिलीज़ में, जैसे मैंने बताया कि जेनेटिक फैक्टर्स भी होते हैं, तो जेनेटिक फैक्टर्स रोल प्ले करते हैं इनके डेवलपमेंट में, और ये फैमिलीज़ टू फैमिलीज़ रन करते हैं। अगर हम रिस्क फैक्टर्स की बात करें तो क्या रिस्क फैक्टर्स है, तो कुछ रिस्क फैक्टर्स है जो कि इंक्रीज़ कर सकते हैं लाइपोमास की ग्रोथ को, डेवलपमेंट को। जैसे कि फोर्टी टू सिक्सटी इयर्स के जब एज में आप आते हैं, फोर्टी टू सिक्सटी इयर्स की जो एज होती है ना, उस एज में lipoma ग्रो कर सकते हैं, lipoma अपीयर हो सकता है किसी को भी। ऑल्दो lipoma किसी भी एज में अगर हो सकता है, बट अगर हम एक रिस्क फैक्टर की बात करें तो this is the risky age जब lipoma होने के चांसेस होते हैं। एंड ये काफ़ी कॉमन एज ग्रुप है, जब जो स्टडी की गई है उस स्टडी के अकॉर्डिंग इस कॉमन एज ग्रुप में ज़्यादा कंडीशंस फाइंड किए गए हैं। और उसके दूसरे रीज़न मैंने बताया था जेनेटिक्स रीज़न भी है। तो लाइपोमास जो है ना वो फैमिलीज टू फैमिलीज रन करते हैं। सो गाइस बी अवेयर, ऐसे कंफ्यूज नहीं होना है कि ये मैलिग्नेंट ही होंगे। एंड uh, अगर और किसी वीडियोस की आपको रिक्वायरमेंट है किसी टॉपिक पे तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। Thank you so much.